हाय गाइस, नमस्ते, जय हिंद, जय माता दी और जय भारत। और आज हम कल्कि के नेक्स्ट फेज पे, नेक्स्ट उसी चैप्टर में हम अभी ये चैप्टर थोड़ा सा लंबा है, टाइम लेगा ख़त्म होने में, क्योंकि मैं हर एक चीज़ छोटे से छोटी मिस नहीं करना चाहती हूँ, डिकोड करना चाहती हूँ। तो इसी चैप्टर में हम अगले फेज़ में आते हैं। तो पहले हमने बात की कैसे जीना और कल्कि की जो है वो लड़ाई हुई, कैसे कल्कि ने जीना को मारा और कैसे अब उसके बाद जो शुद्धोदाना दानो था उनके साथ कल्कि कल्कि के जो ब्रदर कवि उनकी जो है वो लड़ाई शुरू हुई और कैसे क्या क्या इनके रियल मीनिंग है वो भी मैंने आप तक पहुँचाए हैं कि कहाँ हम रियल लाइफ से इसको रिलेट कर सकते हैं जो सर्कमस्टांसेस या सिचुएशंस हुई हैं। आज हम उसी में एक नेक्स्ट फेज में जाएंगे, एक नेक्स्ट सेक्शन में जाएंगे जहां हम माया की बात करेंगे, Maya devi की बात करेंगे। और आ, मैं आपको बताऊं कि जिस तरह से मैं इसको पढ़ रही हूं, मुझे ऐसे लग रहा है जैसे हर एक इवेंट जो हुआ है और ये बहुत छोटे छोटे फेजेस जो टाइम फेजेस हैं, हर एक इवेंट जो है इसमें कैप्चर्ड है। मतलब कोई ऐसा इवेंट मुझे अभी तक ऐसा नहीं लगा जो इसमें कैप्चर्ड ना हो, हर एक छोटा से छोटा इवेंट जो है इसमें कैप्चर्ड है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब देखते हैं शुद्धोदानो कि कवि को वो हरा नहीं पा रहे हैं और कवि बहुत स्ट्रांग हैं, तो वो क्या करते हैं, वो Maya devi को बुलाते हैं। अब Maya devi मतलब बेसिकली इल्यूजन, वो Maya devi का आवाहन करते हैं या बुलाते हैं। और बेसिकली क्या करते हैं कि आ, Maya devi का आवाहन किस लिए करते हैं, क्योंकि Maya devi का मतलब ही है कि जितने भी आ, इंसान डेमीगॉड्स जो एक्चुअल भगवान नहीं है लेकिन वो भगवान के ही प्रतिरूप हैं या भगवान की तरह ही पूजे जाते हैं, और जितने भी डीमंस हैं, तो जितने भी एक तरह से जिनके पास भी ये माइंड वाली एनर्जी है, वो सब लोग का जो Maya devi हैं उनके प्रभाव से वो निष्क्रिय हो जाएंगे, स्टैच्यू बन जाएंगे, वो कुछ नहीं कर पाएंगे, वो एकदम मूव नहीं कर पाएंगे। तो इस रीजन से वो Maya devi को बुलाते हैं। अब सबसे पहले तो Maya devi का अर्थ समझते हैं। Maya devi का अर्थ बेसिकली माया का अर्थ होता है इल्यूजन, राइट। हम सब जानते हैं माया का अर्थ होता है किसी तरह का जादू या किसी तरह का आंखों का धोखा, राइट। आंखों का धोखा क्रिएट करना, इल्यूजन क्रिएट करना, किसी तरह का जादू क्रिएट करना। देवी का मतलब हम देवी भी बोलते हैं, लेकिन देवी का मतलब एक्चुअली कुछ भी ऐसा जो बहुत एक्सीलेंस के साथ किया जाए तो उसको भी देवी बोला जाता है। और यहाँ पे एक मीनिंग मुझे ये भी मिला कि इल्यूजन का मतलब होता है ऐसी कोई चीज जो आपके सेंसेस को कंफ्यूज कर दे या आपके सेंसेस को डायरेक्टली अप्रोच करे या इम्पैक्ट करे। तो बेसिकली uh, अगर मैं बोलूं तो हम ये जो यूट्यूब देखते हैं, हम चैनल्स देखते हैं, हम टीवी देखते हैं, हम मूवीज़ देखते हैं, ये सब एक्चुअली एक तरह की इल्यूजन है, राइट। एक इल्यूजनरी ज़िंदगी जो है वो हमें दिखाई जाती है या क्रिएट की जाती है। जब आप मूवी देखते हो उसमें बैठे बैठे आप रोते हो, लेकिन वो रियल तो नहीं है, लेकिन आपको उसमें इस तरह से उलझा दिया जाता है, वो माया का असर है कि आप अपने आप को उसमें महसूस करने लगते हो और आप रोने लगते हो। तो वो है इल्यूजन, उसको बोलते हैं Maya devi. तो Maya devi, अब Maya devi जो है वो बेसिकली ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे बहुत सारी ऐसी इल्यूजन्स जो है, ऐसी इमेजेस, ऐसी चीज़ें, ऐसा जो सेंसेस से आप जैसे जो देख सको, जो सुन सको, जो महसूस कर सको, ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बाहर आएंगी, एक्चुअली आई जो एक्चुअली आपको भ्रम में डालने के लिए थी, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो उस एनर्जी में जाने लगे जहाँ पे वो जड़ तक पहुंचने की कोशिश करने लगे जो पहले चीज़ें आई थी उनको लेकर, और एक इल्यूजन उनको क्रिएट करने के लिए, एक तरह से भटकाने के लिए वहाँ से ऐसी चीज़ें जो हैं वो, ऐसा कंटेंट जो है वो फ्लो हुआ, ऐसा कंटेंट फ्लो हुआ जो बेसिकली उनको इल्यूजन की एनर्जी में ले जाए, कंफ्यूजन की एनर्जी में ले जाए, सच से जो है थोड़ा सा परे ले जाए। और यहाँ पे बोला जाता है दैट शुद्धोदानो और उनके मिलियंस ऑफ सोल्जर्स, मलेच्छ सोल्जर्स, और मलेच्छ का मतलब होता है कोई ऐसा जो एक्चुअली फॉरेनर, फॉरेन एलिमेंट हो या फॉरेनर हो, या मलेच्छ का मतलब ये भी होता है जो धर्म से दूर हो, जिसने धर्म का आचरण छोड़ दिया हो, या कोई बारबेरियन हो, मतलब बिल्कुल एक तरह से क्या बोलते हैं उसको, किस किसी भी तरह का इमोशन ना हो उसके अंदर, वो बहुत ज़्यादा मेरे को वर्ड आ रहा है लेकिन मुझसे बाहर नहीं निकल रहा है, <laughs> बहुत ज़्यादा एक तरह से गलत एनर्जी में पक्के दिल का, जिसका कोई जिस पे किसी के दर्द का कोई असर ना हो, उस तरह की एनर्जी। तो बेसिकली इसका मतलब है कि उन इल्यूजन्स के अंडर, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जब जब वो जो शुद्धोदानो है, शुद्धोदानो के रथ पे, उनके शुद्धोदानो के रथ पे उनके पीछे बहुत सारे मलेच्छ सैनिक थे और उनके रथ पे आगे ही सबसे पहले Maya devi बैठी थी। उस तरह वो रथ को लेकर आए कि Maya devi आगे ही बैठी थी। तो इसका मतलब जो मैं निकाल रही हूँ, इसका मतलब है कि इस तरह का कंटेंट, इस तरह की चीजें, इस तरह की इल्यूजन्स, इस तरह की बातें आपके सामने लाई गई और बहुत सारे लोग बैकग्राउंड में काम कर रहे थे उसके, लेकिन आप वो बैकग्राउंड नहीं देख पाए, आप उतने सारे लोगों को उस वक्त नहीं देख पाए। लेकिन ये एक फेज है जहाँ पे बाहर के भी बहुत लोग जो हैं इस कल्कि एनर्जी के अंदर इंट्रोड्यूस हुए, बाहर मतलब फॉरनर्स, सो इंडिया से बाहर के बहुत सारे लोग through content which means YouTube या अल-, अलग चैनल्स, उसके थ्रू, उस कंटेंट के थ्रू वो कल्कि की एनर्जी में इंक्लूड हुए और उन्होंने डाइवर्जेंस करना, इल्यूजन्स क्रिएट करना जो है शुरू किया। अब यहाँ पे जब इल्यूजन्स की बात करते हैं तो यहाँ पे बात करते हैं कि माया देवी जिस चैरियट पे बैठी थी उनका जो फ्लैग था चैरियट का, वो फ्लैग था जिसपे लायन, शेर का सिंबल था। और आ, शेर का सिंबल, अब शेर का सिंबल जो है ना, अगर शेर का साइन अगर आप बोलें, शेर एक्चुअली स्ट्रेंथ का प्रतीक होता है, लेकिन शेर किसका प्रतीक होता है? न्याय का भी, which means कि ये जितना भी कंटेंट आया, ये जितना भी चीजें आई आ, सामने या चीजें लाई गई सामने, वो नाम किसके नाम पे लाई गई? जस्टिस के नाम पे, सच के नाम पे, ट्रुथ के नाम पे, जस्टिस के नाम पे। लेकिन वो जो कंटेंट था वो एक्चुअली क्रिएटेड था माया देवी के पीछे बैठे हुए जो बाहर के फॉरेन के जो सैनिक हैं, उन सब, उन सब के वर्क से क्रिएटेड कंटेंट था वो इल्यूजन क्रिएट करने के लिए, लेकिन वो लाया गया सामने इस तरह से सच के झंडे के साथ, जस्टिस के झंडे के साथ, न्याय के झंडे के साथ, क्योंकि शेर उस झंडे पे है। अब यहाँ पे और ये भी लिखा गया है कि जो माया देवी हैं उन्होंने बहुत तरह के वेपन्स जो हैं, बहुत तरह के हथियार जो हैं उनको मैनिफेस्ट किया। उनके आसपास जो थे वो कौवे और वल्चर्स, गिद्ध, गिद्ध और कौवे जो है उनके आसपास चिल्ला रहे थे, श्रीकिंग वॉइसेस, बहुत ज्यादा पतली या खतरनाक बुरी आवाजों में वो चिल्ला रहे थे उसके आस, उनके आसपास। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब मैं ये बोल रही हूँ ना, मैं एक्चुअली विजन देख सकती हूँ कब ये सब हुआ है और कब ऐसे। और गिद्ध, गिद्धों को आप या कौवों को आप इस एनर्जी के साथ कनेक्ट कर सकते हो कि गिद्ध जो है मुर्दा खा लेते हैं, राइट, मुर्दों पे जीवित रहते हैं गिद्ध। सो बहुत सारे ऐसे और कौए जो बहुत ज़्यादा बोलते हैं, काएं काएं करते हैं। और मैं यहाँ पे ना, मैं बहुत सारे पॉलिटिकल लीडर्स, बहुत सारे लीडर्स नहीं बोलूँगी उनको, लेकिन बहुत सारे पॉलिटिकल बैकग्राउंड के लोग जो अपने बेनिफिट के लिए इस सिचुएशन में कूदे, बहुत सारे ऐसे लोग जो जस्टिस के नाम पे इस उसमें कूदे, और बहुत सारे ऐसे लोग जिन्होंने हर तरह से, हर तरह के हथियार, मतलब हथियार का मतलब ज़रूरी नहीं फिजिकल हथियार, हर तरह के हथियार जो हैं साम दाम दंड भेद लगाने की कोशिश की कि वो एक इल्यूजन जो है वो क्रिएट कर पाएं और ये सारी एनर्जी जो कल्कि की है इसको शट डाउन कर पाएं, इसको ख़त्म कर पाएं, इस चीज़ को आगे ना जाने दें। I am sure आप लोग बहुत अच्छे से इसके साथ रिलेट कर सकते हो क्योंकि इतना क्लियरली रिलेटेबल कंटेंट है ये। अब जब माया की फाइट या जस्टिस की फाइट आई तो वहां पे और भी आ, कुछ चीजें थी। यहाँ पे एक्चुअली सिक्स एनिमीज, माया जो है वो आ, उसके सर्वेंट्स जो थे लस्ट के under, headed by lust, lust सबसे मेजर सर्वेंट था उसका, तो यहाँ पे लस्ट की एनर्जी सबसे मेजर होगी। और बहुत सारी जगह ऐसे कंटेंट भी डाले गए होंगे जहाँ पे ऐसी चीजें भी बोली गई होंगी कि जो कल्कि हैं वो सही एनर्जी में नहीं थे, या जो चीजें की गई वो सही एनर्जी में, क्योंकि लस्ट एनर्जी आ गई, राइट। तो लस्ट एनर्जी से रिलेटेबल मल्टीपल relationships, इस तरह की एनर्जी, फिजिकल अट्रैक्शंस, इस तरह की एनर्जी जो है उसको भी बीच में लाया गया। और लस्ट के अंडर किन छह एनिमीज जिन्होंने, जो उसके पर्सनल सर्वेंट थे, माया के पर्सनल सर्वेंट, तो माया के पर्सनल सर्वेंट छह कौन से? पहला काम, दूसरा क्रोध, तीसरा लोभ, चौथा मद, मद मतलब एरोगेंस, पांचवा मोह और छठवां मत्सर्या, मत्सर्या मतलब जेलसी, जेलसी की भावना। सो, लोगों को इन, इन छह और सातवीं लस्ट, इन सात, यहाँ पे भी सात, इन सात इल्यूजन्स के अंडर, इन सात चीजों के, अम, अ, के इफेक्ट से या इन सात चीजों के जरिए जो है कल्कि एनर्जी से पीछे पुल करने की कोशिश जो है वो की गई। और ये वो चैप्टर है जो बताता है कि ये कैसे किया गया Maya devi के प्रभाव से। लेकिन हुआ क्या, जब कल्कि आर्मी, जब माया आई तो कल्कि आर्मी जो है वो सारी एकदम मोशनलेस हो गई, कल्कि आर्मी एकदम स्टन्ड हो गई, खड़ी हो गई, कुछ नहीं कर पाई, हिल भी नहीं पाई। और ये आ, आ, क्या हुआ उसके बाद, ये अगला चैप्टर बनेगा क्योंकि 10 मिनट की वीडियो ऑलरेडी हो गई। लेकिन कल्कि आर्मी बिल्कुल स्तब्ध रह गई। और ये I think वो फेज है जब इस तरह का कंटेंट या इस तरह की वीडियोस जो हैं वो आई जो बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड थी, जो बिल्कुल आ, समझ से परे थी और जिनमें ये सब लोभ, मोह, माया, क्रोध, लस्ट, सारी एनर्जीज, जेलसी, सारी एनर्जीज भरी हुई थी। और ये कंटेंट क्रिएट किया गया था माया के अंडर जो मलेच्छ काम कर रहे थे, जिसमें फॉरेन और इंडिया के लोग मिले जुले, लेकिन जिनका धर्म से कोई लेना देना नहीं था, कल्कि से कोई लेना देना नहीं था। और जिसके चलते क्या हुआ कि जितने भी लोग जो कल्कि की एनर्जी में थे, जो एक्चुअली लिटरली कल्कि की एनर्जी पे काम कर रहे थे, वो थोड़ी देर के लिए स्तब्ध हो गए, वो थोड़ी देर के लिए कंफ्यूज हो गए, वो कंफ्यूज हो गए, वो थोड़ी देर के लिए स्टक एनर्जी में चले गए। अब उसके बाद क्या हुआ, कल्कि ने क्या जादू किया, उसके बारे में हम कल बात करेंगे। और अगर वीडियोस अच्छी लग रही हैं, रिलेटेबल लग रही हैं, आप रिलेट कर सकते हो, तो प्लीज़ औरों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि आप इसको जैसे भी इंटरप्रेट करें, आप इस एनर्जी को, इंटरप्रिटेशन को और जो एक्चुअल में उसमें लिखा गया है उसको सेपरेट नहीं कर सकते हैं, वो इतना क्लियरली लिखा गया है। तो मैं चाहती हूँ कि और भी लोग इसको पढ़ें और अगर उनको लगता है कि ये सही नहीं है इंटरप्रिटेशन तो वो बात करें उस बारे में, ताकि हम इसको और ज़्यादा इन डेप्थ ले जाएं। तो प्लीज़ इसको शेयर कीजिए, लाइक प्रेस कीजिए ताकि और सर्चेबल हो। और मैं आपके साथ मिलूंगी अगली वीडियो के साथ। और मैं शॉर्ट्स डाल रही हूँ, छोटे छोटे कंटेंट इसी को लेकर, कल्कि की एनर्जी को लेकर, तो आपको जब भी वक्त हो तो उनको देखिए। Thank you so much, take care of yourself, bye bye, and feedback जरूर दीजिए।